कि अब दस ब्यक्तियों के एक सम्मों की और सथाई 20 वर्स है एक ब्यक्ति एक सम्मों को छोड़ देता जिसके और सथाई 2 वर्स कम हो जाती है ब्यक्ति ब्यक्ति इससे एक सम्मों के और सथाई वर्स निने चुछ तो पर दका ने चौर्स नहीं है दर सब्यक्ति वहांывайтесь मैं से पहलेू प्रसम्द सेमय प्रसम अधी टॉस कम लिए तो ब्रसम होगी है तो ब्रसम कम गिनी तो कितनी नौध तो दूने अठार है कि अठार बट्स कम होगी टोटर है ठीक है अब जो ब्यक्ति गया उसके कितने दोनों को जोड़ देंगे बीस और अठार है कि अठार तीस है बस इतना सा कोशन था अब देखो समझा देता हूं सब्सक्राइब एक ब्यक्ति निकल गया उसने किया किया सभी जो मतलब दो सब्सक्राइब नोव्यक्ति है सब्सक् SUSTA Спасибо नहीं सब्सक्राइब निखा तो निकलाएं रहा है लेकिन निकल के जाता है तो किस वर्सकाता सभी की दो वर्स ii कंद देता है हूं ठीक है तो धोरा दमाग लगा tuna कुछ नहीं कुछछ्टन में मैं ऐसी करता हूं आप भी इसे ही करओ तो बस इसमें क्या ना मैथ्ट को समझो वह क्या रहा है कुश्चन में गुस जाओ अंदर की तरफ ठी के बस और कुछ नहीं कि छोटर्य की चकर में मत रहां करो दोस्तो कुछ नहीं मैं किंग है कितनी सूट्रिक हो गए ठीक है अगर मेतर समझ में आ रहे हैं तो बाई सब्सक्राइब करो ठीक है चलो ने इस को सन की तरफ चलता हूं 25 विद्यारतियों का एवरेज 50 है अगर अध्यापक की बजन के लिए तो एवरेज बढ़े चाता है करते हैं पाचास है क्या दो…समें सब्समें थीकिण पैखर सर्द दीघेगा के दिखो संब् dua हुए मैं कि प्लॉसमें कि प्लॉसमें क्या कर रहा है क्लेंश को बढ़ाएं तो सब का एक एक बड़याए गाना तो 25 दो 25 बीकति हो तो 25 जो थे उनका वे बढ़ activities आप अपना यह Geez और up जो टीचर था चहतर साल का हुआ जो सामिल हुआ जिससे के वरे उसका क्यामन हो गया है ऐसे कहलो नहीं तो सेम वही है तरीका क्या है कि दूसी टाइप से बिद्यार थे कि पचीस उनों का एवरेज पचांस है अब पचास है पचीस का एक टीचर हाता है तो टोटल कितने हो जाते हैं चब्यश को जाते हैं तो चब्थेस का एवरेज जाता है तो कि भाठ जाते हैं तो पचास और चलुब रभी apparently यहупर कैसी तरफ चल्द क्या Den है जिव क्या कहा है सौंबार मंगलबार वह बुध्वार का एबरेज 32 c a.ng टेंपरेशर पूछ रहा है देओ कि यह क्या है कि मंडे टीफ डी एंड बेड़नेश डे क्या एवरेज है 32 बता रहा है तो टूटल एवरेज तीन दिन का कितना हो गया इन तीनों दिन का इसके बाद मंगलवार बुद्वार गुरुवार देखो टीफ डे वेड़नेश डेस थरस्टे का एवरेज होता है 30 इन तीनों दिनों का एवरेज कितना हो गया 90 हो गया अब गुरुवार मत्रट थर्सटे का एवरेज हमको उसने दिया 26 अब पूछा सौंबार का एवरेज कि देखिए क्या करेंगा समय देखिए यहां पर देखो थर्सटे में गुरुवार का एवरेज हमको 26 दिया है अब इस टोटल मैंसे तीन दिन का एवरेज मंगल बुद्ध और ब्रस्पति का एवरेज 90 है इस मैंसे ब्रस्पति का एवरेज 26 है इस 26 को गटा देंगे इस मैंसे तो जो बच्ची दो दिन जो मंगल बार बुद्ध बार का एवरेज निकल कि हमारे पास आ जाएगा ठीक है देखिए 90 है 90 मैंसे 26 गट गटा देंगे हम कितना मैंसे चार गया तो दस मैंसे चार गया तो चार आठ आठ मैंसे दो गए तो च्छे तो 64 कि मंगल और बुद्ध बार का एवरेज 64 अब देखो फस्ट वाले में मंगल और और बुद्ध बार का एवरेज प्लस सॉम्वार का एवरेज हमको कुछे सॉम्वार का मंगल और बुद्ध का हमारे पास 64 निकल गया टूटल मंगल और बुद्ध का इसमें से घटा देंगे टूटल मैंसे तो सॉम्वार का बच जाएगा ठीक है बचेगा दो तीन 32 डिग्री सेंटी ग्रेट कि यह किसका गया सुम्मार का जो पूचा है कुछ समय का टेंपरिचर आ गया 32 डिग्री सेंटीग्रेट आता है ठीक है ना तो ऐसा करता हूं आपकी समझ में आ गया होगा चलो नेस्ट कोशन की तरफ चलते हैं दोस्तों दोस्तों देखो कुशन समझ में आ रहे हूं तो बताना कमेंट में और नहीं आ रहे हैं तब भी बताना और क्या परिशानी है साउंड कम आ रहा है या दिखाई नहीं दिरह सही से जो भी प्रॉब्लम आ रहा है वो बताना ठीक है ताके मैं नेस्ट वीडियो में उसको इंप् पहले अंग दूसरे का एक वर्टे तीन थता थीसरे का यह वर्टे चार है सबसे बड़ा अंग में ग्यात की हुआ है थिक तो देखिए कि अग्ये 3 को को ऑफमा इतना है 20 ऐसिए तो टोटल कितना हो गया पीस गुणा तीन हो गया है टोटल नगा रहेंगे तो गुणा करते हैंगे बीस-वीस कर तीन हो जागा साथ हो टोटल है अब क्या हो रहा है देखो पहला इसमें यह बोल रहा है पहला है जो फस्ट इं मराबरे इंद्स एकपश्च क्या एक पुर्ट थीन के शेंद्स एक एक पुर्ट थीन घबरावर तता तीसरे अंग के पुर्ट चार है फंश्ट वाला यह तीसरी का कितना है चार तो मतल़ा थेड़ का एक बट्टे चार है और इसका रेशियों नकालेंगे तो नीचे इक रख सकते हैं चाहट भार है इसका इल्सीमा के बार है बार है कि इन तीरों में कर देंगे गुणा तो बार है फस्ट बार है बरावर बार है एस मट्टे तीन बार है टी मट्टे चार इसको कर देंगे तीन चाहब बार है चारती बार तो बनाएगा बार है थीक है जैसे ओ फोर एस जैसे ओ थ्रीटी आ जाएगा मतलब उनमें जो रेश्यू निकल के आजाएगा जाएगा अब देखिए दोस्तों यह आगे बार है बार है फोर एस और थ्रीटी अब देखो इसमें है एसे निकलने के लिए क्या करते मुंद फष्ट वाली करना ना यह दोनों कर दें गुदा परस्ट वाली का निकलना तो तो बजिए सेश बचणे वे उन दोनों का गुणा कर देंगे चार और तीर बार तो फष्ट का आगे बार है कि है कि मड़़र्ऑ निकाल ने तो सेक्ड़ वाली को दना के जो फष्ट ऊचरश जो बचा कर देंगे गुड़ा तो 12 ती 36 आपने ओर धेड़ वाला निकालने तो थेड़ वाले को दबा लेंगे फ़ेस्ट और सेकने जो बचा उसका कड़ देंगे गुड़ा अरचक बड़ तालीस और देखो अब इसको i am 22-23bev तरीज कहा गया रेसियो एक टीन रीशियो चार आ गया है टोटल संग्या 60 क्या रेसिव तीन होगा 134 भी भशें बड़ा पोजह बड़ा समसे करना चार इसको नकाल देंगे तो टोटल कतना हो रहा है चार साथ और आठ तो साथ का बड़ा बाला नकाना चार नीचे टोटल आठ चार दुनिया दो से दो से कितने वार कट गया तो तीस वार तो से बड़ी संकितन यागी तीस अंसर लहां कि अधो पहले यह सं ना फिर उसके बड़ी ऑंसर आए ना था चलो आउनि समझे आगया वहहां ने शक्राइब पहली दस प्राकते प्रगेशन संक्राओं कई और फेली दस प्राक्नित्राब तक म्लाक्त क्या हो ऌसा क्या होगा गिए वे तर्ट संः होगा वेलीर्जद्य क्या है है क्या होगा तो दस होगा देखो कैसे होगा है परस्ट में थर्ड कर्टी दस प्राग दो पिसम संग्य लेखे लो एक तीन पांट साथ नो ग्यारे तीरे पंदे शत्रे और उननेस दस होगे दो एक दो तीन चार पांट चेर साथ आट नो दस और इंका आवर्यज निकाल लेंगे एक कि देखो क्या है तो अब भी दिच वाला हो जाएगा देखो इस हैंना टोटल है तो दस में से दीच वाली दो लेंगे हैं चार यदर छोड़़ो चार इदर छोड़ो लो तीन चार बीच वाली मिन दौनों को ले लेंगे गयारे? और वोको जोड़के 2 का भाग देंगे जाजाएगा नौर ग्यार कितना हो गया बीस वट्टी दो बरावर 10 आपर जागे नहीं आगया फैक्ट है इसको रट लो या कुछ भी कर लो रट लो इसको लिए इससे आपको फायदा है उसमें क्या है आपको टाइम बचे आएगा आपका नहीं तो आपका यही मेल हड़ा है तोटर उस उनकी बीच वाली संख्याओं को लेकर निकल देना है मौलोलो भीच वाली पुछिज मतलब पहली पचास प्रक्त्र संख्याओं को पूछ रहा है मलो पहली पचास संख्याओं को एवरिज कितना हैं तो पचास में इक ली बीच वाली संख्याओं कितनीन आएंगी हें पचास काहई पचीज है तो कितनी आजांगी हो पचीज है 25े 24 च्में farther को जोड़ों क दो का भाग देंगे तो साड़े पचीज आजाएंगा ठीक है ऐसे निकाल ली ना कि अ हो ङुद्व पर बिसंद जितनी से प्राक्तर ऐसे पना बातार उनका एवरेज उतना ही होता है ठीक है कि यहां पर लेख सकते हो कि विसम संख्याओं का एवरेज कि कितनी संख्या होते हैं उतना ही होता है कि उतना ही होता है आप अशा करता हूं समय आ गया हो चलो नेस्ट पॉसनिक तरफ जलते हैं जितनी प्रथम ओड़ संख्या होती है उनका एवरेज भी उतना होता है इसमें एक कंडिसन प्रथम ओड़ शंख्या है इसमें शुरुआ से दी होनी चाहिए रे जिसे पहली दसक्रा कख्रा में उसी प्रथम से पैहलीप 10 प्राक्तर संख्या तो उनका एवरेज पाचास हो जाएगा यह को सण है पहली अठामन प्राक्तिक संख्याben पूछ रहा है अला के सढします प्राक्तिकन संख्याओं प्रेज सब्सक्राइब देखिए जी इसमें क्या करें पहली अठावन प्राकृतिक संख्याओं का एबरेज इसका दूसी देखिए अपको याद होगा प्राकृतिक संख्याओं का योग क्या होता है एन एन प्लस वान अपॉन टू यह योग का इस उत्र होता है और एबरेज निकाल लेंगे तो इसका संख्याओं से बाग देदेंगे संख्या क्या जाएगा एन प्लस वान अपॉन टू तो इसमें लगा दो अगर यहीं पर कुछन होता है पहली अठावन बिसम पहली अठावन प्राकृतिक विसम संख्याओं कितना है पहली पांच लगातार संप्राकृतिक संख्याओं का एवरेज कितना है इसमें क्या रहेंगे सीथा एक जोड़ देंगे चप चाप पांच प्लस एक छे हो जाएगा और कैसे हो जाएगा यह समें लो पहली पांच भी समसंख्याओं जोड़ लो देखो दो चार छे आठ दस एक दो तीम पांच टोटल पनाव रहा दस और अठांट अठांट आ अठांट है तक 24 24 और कुछ जो एक है तो एक डीक फोटरों तहें लोट क्योंट करना है इसाथ प्राक्तिक संख्याओं का अविछ पूछ रहा है तो सिदिक्स जतनी संख्याओं मंश्चाओं मीछ देंगे अगर सम्का पूछ रहा है तो यह जोड देंगे अगर बिसमुक्षए तो उतना हिरेगा नोट में प्राइब लिख सब्सक्राइब मिआप तुब डूंअ मेंक मेरेज निकलते तूपा एक जोड त flows और गोर जाता है अगर कुष्छन आपकी समझ में आ रहे हैं तो दोस्तो सब्सक्राइब करो पहली पचास समसंख्याओं का एवरेज क्या होगा पहली 500 समसंख्याओं का एवरेज क्या होगा पांसो प्लस एक होगा सीधा सीधा पांसो प्लस एक यूगल टो पांसो एक आंसर ठीक है को सनों को ऐसे करना है जैट के में चलो नेश्ट को सनी तरब चलते हैं कि एक बॉक्स में 81जी दिव्ध स्वाओ जोड जाता है तो यहीं नाव टोंटं के जी हो जाता है एक बुक का 8.1 kg वेट आता है ठीक है तो जब एक नया और बुक उसमें डाला जाता है तो एवरेज 8.2 kg हो जाता है तो मतलब एक नया बुक डाल रहे हैं तो एवरेज 8.2 kg हो रहा है मतलब प्रतेख बुक का उस बुक को डालने से उसमें कि वह स्थे पुण्ट में रहे हैं जो उसमें ऌलरी बुग हो जाता है सके बज tempo में .1 kg की बड़ उतरी कर देती है देखो पॉंट 1 kg था अभी पॉंट 1 पॉंट सॉरी 8.1 था 8.2 हो गया तो पॉंट 1 kg बढ़ा दिया उसने तो मतलब क्या है वो पहले जो बुक थी उन से जो बाहरी होगी जाता बजना होगा उसमें तो देखो पहले उसमें भुक हुठ थे क्या है था वह उसने बढ़ाया कितना міट है यह 5.2 माँनस 8.1 पॉंट 1 kg बढ़ा दिया उसने क्याकी है वोक्राइग जैक तो टोटल कितना बढ़ा दिया मैंने बजन तोटल उसने बजल बढ़ा दिया वाई साव 8.2 एक बाद एवरेज कितना बढ़ा दिया उसने आखे पॉंट वन पॉंट वन एवेज बढ़ा दिया टोटल कितना होगा इस पॉंट बटाएंगे तो दसका बाग लगा देंगे तो एट पॉंट टू केजी वेट उसने बढ़ा दिया तो मतलब इतना वह बेट एस्टा लेगे आई थी ठीक है यह तो हो ना भाई ब्यासी बुकों पॉंट वन निकालेंगे गुणाक करके तो इस बॉंट टू आ गया ठीक है टोटल वेट निकाल लेंगे बुस उस बुक का कितना आजएगा एट पॉंट वन प्लस एट पॉंट टू क्योंकि पहली एवरेज करना था एट पॉंट वन ठीक है और उसने बढ़ाया थी तोट सब्सक्राइब करें देगे इसको सब्सक्राइब एक वर मैं दुबारा से समझाता हूं आपको पहले एक जो डाली है उससे एवरेज फॉण टू हो गया मतलब पॉण्ट वन केजी बढ़ा दिया प्रतेक का बजन तो टोटल बुक हैं सब्सक्राइब करें तो पहले आव जो बुक्स में डाली उसका टूटल वीट निकलेंगे तो कैसे निकलेगा पहले एवरेज था एट पॉण्ट वन एट पॉण्ट वन प्लस जू उसने टूटल वेट बढ़ा दिया एट पॉन्ट टूगेजी इसको जोड़ देंगे तो 16.3 कीजी आ जाएगा जो बुक्स में डालिया उसका बजन रियल वजने आ जाएगा 16.3 कीजी की जो बुक्ती उसको डालने से एवरेज 8.1 कीजी पर 8.2 कीजी हो गया ठीक हास्ता करता हूं समझ में आ गया होगा चलो नेस्ट कॉशन की तरफ चलते हैं कि देखो एक बॉक्स में 97 बॉक्स का एवरेज 9.7 कीजी है जब एक नया नोट बॉक्स में डाला जाता है तो एवरेज 9.8 कीजी हो जाता है नए नोट बॉक्स का वेट गयात कीजी है देखो सेम कुशन है 97 बॉक्स है उनका एवरेज 9.7 कीजी दूसरा बॉक्स जो नया डाला जाता है उससे 9.8 कीजी बजन हो जाता है तो देखो 0.1 कीजी बढ़ा दिया उसने 9.8 था 8 है फी पहले 9.7 था पॉंट 1 कीजी उसने बढ़ा दिया तो अभी जो बॉक्स डाला है एक तो टोटल बॉक्स केतने होगी 97 और 98 98 का पॉंट 1 कीजी नकाल देंगे कितना गया 9.8 कीजी 9.8 कीजी आगया ठीक है यह कि इतना बजन उसने बढ़ा दिया टूटल सब में तो पहले एवरेज तक था 9.7 अभी कतना होगी 9.8 तो टूटल जो जो बुक है उसका टूटल वेट हो जाए कतना देवो पंदर है यह तो नगे 9.8 और 19.5 कीजी टूटल वेट हो गया उसका अगरता हूं समझेवाँ आ गया होगा चलो नेस्ट कोशन की दरब चलते हैं तीन बरस पूर एक सदस्य वाले परवार का अवरेज 17 था आज से तीन बरस पहले एक परवार था जो पांस सदस्यों की फैमिली थी उसका अवरेज 17 बरस था आज से तीन बरस पहले एक बच्चे के जनम होने के बाद आज भी परवार का एवरेज वही रहता है मतलब सत्रह ही रहता है एक बच्चा उसमें बढ़ गया जनम हो गया फिर भी आज प्रजेंट में उसका एवरेज सत्रह ही है बच्चे का बरतमान एज क्या है देखिए आसे तीन साल पहले की बात करेंगे तो पांस सदस्य थे एक परवार में एबरेज उनका सत्रे था तो टोटल उनकी पांच की एज नकालेंगे आसे पांच साल पहले की तो कितनी आ जाएगी के टो तोतल बैसको यह चुदो सब्सक्राइट से एंगे तीन वर्स पहले आभरेज चत्र है और पांच लापांच। जो फेमिली है उस एक सदस्य का सोरी एक फेमिली का जिसमें पांस संदस हैं उनका एबरेज पंस पहलए सतर है तो आज कितना हो जागा तो पांच क्या बढ़ जागा तो आज सत्र घूस चल्टलीश हो जाएगा विज्ट है तो पूश्ट में उनका कितना हो जाएगा सत्रे प्रस्ती तो बीस हो जागा एवरेज ठीक है प्रजेंट पर उनका एवरेज कितना हो जागा बीस अब क्या करा प्रजेंट पर उनका एक बच्चा हो गया है तो मतलब सदस्य कतने हो गए छह छह सदस्य हो गए फिर भी एवरेज उनका कितना है सत्रही है न तो देखिए अब जब पांच थे ठीक है न तो एवरेज बीस है आज भी तो टोटल उनके एज कितनी हो गई पांच गी बीस बड़ा पांच विगल तो अब टोटल पांच विगल विगल अज सव वड़्स हो गई ठीक है अब उनमें क्या हुआ एक बेक्ति ने जनम ले लिए बच्चे ने जनम ले लिया है तो बेक्ति होगा च्छे आप च्छे की टोटल एज निकालें गई तो देखो जब बेक्ति जनम ले लिएता है सत्रही रेता है तो टोटल बेक्ति च्छे एवरेज सत्रह तो टोटल एज कितनी होगी आज भी उनकी एक सो कि दो अब यहां पर लोड़ा समझना कुछ नहीं समय देखो आज एक हैमली का एवरेज पीस है तो टोटल उनकी सो आ गई बच्चे ने जनम ले लिया और एवरेज उतना ही बता रहा है तो कितना होगा एक सो दो टोटल तो यह पांच का है टोटल बजन यह छे का है टोटल बजन पांच ब्यक्तियों का टोटल सो है छे ब्यक्तियों का टोटल एक सो दो है तो जो एक जो बढ़ा है उसमें जो बच्चा जनम दो के जी बढ़ेगा ना वई आंसर आंसर दो के जी बढ़ेगा बजन अच्छे का आंसर सिरसीता समझना है देखो दोबारा समझता हूँ एक ब बार है तीन साल पहले उनका अज कितना हो गया तो बीस हो गया तो उनका टोटल यह उनकी एज का योग कितना हो गया आज प्रिजेंट में एवरेज 20 है पांच का तो कितना हो गया सो हो गया फिर क्या दूसरी कंडिशन उसने बताई है यह देख मदलब एक बच्चे के जनम होने के बाद आज भी परवार का एबरेज सत्रे ही रहता है तो परवार में सदसे होगा च्छह एबरेज कतना है सत्रे ही है आज भी तो सत्रे गुणा चाहिए उकल टो एक सो दो बजन होगा एज होगी टोटल जो छे वेक्तियों की जो दो एकसोदों मेंसे सो गड़ा गटा देंगे दो वर्स नानीच्टों ब्रॉर सुर्णी की तरफ चलते है है एक वधर्यार्थी दो अंकों वाली दसंक्यों का एबरेज निकालता है है ठीक है एक विद्यार्थी है वो दो अंकों वादी दस संख्यां का अगर एक संख्या के अंकों को आपस में बदल दें तो उसे 3.6 बढ़ जाता है और संख्या के अंकों का अंतरग्याद कीजिए ठीक है कि देखी एक संख्या तो माले दुगवी संख्या एक संख्या क्या है के मां थम टेन एक सब्सक्राइब अंकी क्या पछेयाद मत्र टैन वाइप लस एक यह गुला न तो क्या होता है उसका एबरीज है जो 3.6 बढ़ जाता है पहले एबरेस था जो भी था ऑं जो अभी है वह 3.6 बढ़ जाता है ज़्यादा हो रहा पहले मालो iki भी मालो कुछ जो दस है तो अभी तेट 8.6 मुझे सब्सक्राइब भर रहा है ठीक है तो संख्या के लि colours वांखों अंतर स्बीज के अंक कितने इसा एकुर्फ एक और लगांतर पूछ रहा है उसने कि नगने कि देखों कि घर्च रहा है पिर्चनले वाई में से बाइए जाएगा तो देखो, 10x-x-9x-9y बच जाएगा, तो कितना बच रहा है, बढ़ रहा है, बढ़ रहा है, बढ़ रहा है, यहां से x-by नकाल लेंगे, आए, देखिए, ऐवरेज यह तो 3.6 बढ़ रहा है, एवरेज का मतलब क्या, 3.6 अवरेज मतलब प्रती का 3.6 बढ़ रहा है, एक का 3.6 बढ़ रहा है, तो संक्य दस है, दस संक्य ना, तो 10 का कितना बढ़ जाएगा? ठीक है दसका कर देंगे गुणा चतिस बढ़ जाएगे तो यहां से आप एकस भाई का मान नकालेंगे जो पूछा है तो एकस मैंस भाई बराब हम नकालेंगे नो यहां से कॉमन आ जाएगा 3.6 x 10 upon 9 हो जाएगा यहां पर तो पॉंट को अटाएंगे तो नीचे 10 का बढ़ा कर देंगे 10 से 10 कड़ जाएगी 9 से 36 9.4 तो एकस मैंस भाई जीकल टुकल तरह आ जाएगा देखो 3.6 x 10 upon यह 9 कॉमन लेके 9 आगे नीचे पॉंट टाया नीचे कर दिया 10 का गड़ा 10 से 10 कट गया 9 से 36 को चार बार कर दिया तो एकस मैंस भाई बराबर केतना गया चार तो अंकों का अंतर केतना गया चार ठीक है आसा कड़ता हम आपकी सुझम आ गया होगा दोस्तों यह यहां पर हो गया एवरेज का पूरा चैप्टर फिनेस जितने भी टायप होते हैं एल डीसी लेवल तो क्या उसे भी अच्छा है जो भी मतलब अच्छे क्वेशन है सब इसमें ले लिए मैंने और किसी में भी टायम नहीं लग रहा आपने देख लिया होगा कोई भी टायम टेकिंग कुछ कुछन नहीं है शो भी सौलुसन करना थे को टायम बचाना है मैंन बात यह ठीक है एक्जाम में आपको टायम बचाना है ऐसा न कमेंट करके बताओ जो भी समस्या है उसको बताओ ठीक है जो भी परिशान है उसको बताई आप आपको अगर सही से दिख नहीं रहा है या साउंड कम आ रहा है उसको बताओ कमेंट करके ठीक है जो भी परिशान है और क्या आप चाहते हो और कुछ इनक्रीज करना है कुछ बढ़ाना एंगठाना जो भी आपकी प्रोब्लम है उसको कमेंट करके बताओ और अच्छा लग रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब करो दोस्तों और सेर करो दोस्तों को ठीक है ठीक है दोस्तों फिर चलते हैं नमस्का दोस्तों बाई